नमस्कार दर्शकों, एक बार पुनः हाजिर हूं मैं आपके ही अपने चैनल GO vlogs पे एक नई पाम की वीडियो के साथ। देखिए, हमारे चैनल में रियल पाम का एनालिसिस किया जाता है और बहुत कुछ आप लोग अगर रुचि रखते हैं तो बहुत कुछ सीखने को आप लोगों को मिल जाता है। जो भी इस विषय में रुचि रखता है और जो हमारे चैनल को देख रहे हैं, मैं उनसे एक निवेदन करना चाहता हूं कि जब ये वीडियो चल रही है, इसके नीचे ही रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा होगा, आपको वो बटन दबाना है। साथ ही घंटी का एक आइकन आएगा, उसको भी दबाना है। सबसे पहले महत्वपूर्ण वीडियो देखने के लिए हस्तरेखा से रिलेटेड। दोस्तों, अब ध्यान से देखिएगा, अगर हम इस पाम को जो है एनालिसिस करते हैं और पहली नज़र में देखते हैं तो मैंने पहले की वीडियो में भी बताया है और एक वैज्ञानिक तथ्य भी है, एक हकीकत भी है कि जब भी हमारी हथेली में ये देख रहे हो इस तरह की बहुत सारी रेखाएं उभर के आ जाएं तो ये निश्चित मान लीजिएगा कि जीवन में संघर्ष की स्थिति पैदा हो गई है, उलझन की स्थिति पैदा हो गई है और कहीं ना कहीं व्यक्ति मानसिक रूप से भी जो है उसको पीड़ा हो रही है, मानसिक परेशानी भी, विशेषतर शुक्र का ये क्षेत्र देखना बहुत जरूरी होता है। ये दो बातों को बताता है। एक तो आप देखिएगा, आपका हथेली जो है आपके बॉडी का एक पार्ट है, एक अभिन्न अंग है आपके शरीर का, आपका हाथ। इसकी जो छोटी-छोटी कोशिकाएं होती हैं ये हमारी ब्रेन से जुड़ी होती हैं, हमारे माइंड से जुड़ी होती हैं। इसीलिए जो भी हमारा माइंड सोचता है या उस पे जो भी प्रेशर पड़ता है, उसकी छोटी-छोटी रेखाओं के रूप में हमारे जो है हथेली में देखने को मिलती है। और ये क्षेत्र इसलिए महत्वपूर्ण है कि इस क्षेत्र में कोशिकाओं का एक गुच्छा समझ लीजिएगा या रक्त की एक थैली रहती है और सारी चीज जहाँ रक्त प्रवाहित करती है और वो धमनियाँ हमारी चलती हैं, कोशिकाएं चलती हैं। तो इसीलिए जब हमारे मन से कुछ ज़्यादा प्रेशर पड़ता है तो जीवन का हाल यहाँ ज़्यादा नज़र आता है कि व्यक्ति के जीवन में वर्तमान में क्या चल रहा है। अब हथेली में देखते हैं तो बहुत जहाँ देखो वहाँ जो है छोटी-छोटी रेखाएं आपको नजर आ जाएंगी, एक दूसरे को काटते हुए भी। प्रिंट करने की जरूरत नहीं है इनको, इनको आप वैसे ही देख लेंगे तो ये वैसे ही दिखाई दे रही है। तो संघर्ष की स्थिति और पैसा आ रहा है तो भी बच नहीं पा रहा है, उसकी स्थिति, मेन स्थिति यही दिखाती है। बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा कठिनाई के बाद भी अभाव की स्थिति।
देखिएगा, जब हथेली में भाग्य की लकीर, जिसे धन की लकीर भी कहते हैं, और वो हमारी ये जीवन रेखा है जो इस रेखा से निकल करके निकल जाए आगे, ठीक है ना। तो और हमारा जो उंगलियों का आधार है, ये सारी उंगली हैं, इसका आधार इनका देखना बहुत सुंदर है, एक समान है। आपके पास बहुत अच्छा खासा धन आता होगा, ये निश्चित है, क्योंकि ये चीज़ बहुत अच्छी बताती है कि जीवन रेखा से अगर Bhagya rekha का उद्गम हो जाए और वो अपने स्व स्थान शनि की ओर चली जाए, और जो आपके उंगलियों के आधार हैं, समझने की कोशिश करें, वो समान हो तो व्यक्ति के पास अच्छा खासा धन आता है। और अगर हम ग्रहों की बात करें, धन के ग्रहों की बात, तो हमारे शुक्र को और हमारे गुरु को धन का ग्रह माना गया है। इस तरह से पुष्ट और उभरा हुआ और सुंदर देता हुआ शुक्र विलासिता देता है, लग्जरियस लाइफ देता है, और इस तरह सुंदर बृहस्पति हमें धन देता है। पुष्ट होने पर धन अच्छी खासी मात्रा में आता है और नित्य आगमन होता है धन का, हमेशा हर दिन पैसा आता है ऐसे लोगों के पास प्रत्येक दिन। और हथेली में जो है, ये ध्यान से देखिएगा, इस तरह की व्यापार रेखा बहुत कम लोगों की होती है। देखना, अच्छा खासा पैसा कमाने वाले व्यक्ति के पास ही ऐसी Bhagya rekha, ऐसी व्यापार रेखा होती है। ये जब पूर्ण रूप से जो है अपने स्वस्थान बुध में युक्त कर लेगी, बली हो जाएगी और बुध के गुणों में वृद्धि हो जाएगी, तो देखिएगा आप, आपको व्यापार में अचानक बहुत बड़ा लाभ मिलेगा, बहुत बड़ा लाभ। और एक चीज और देखिएगा, बहुत सुंदर आपकी हथेली में है, बहुत कम लोगों की हथेली में होता है। धन का जो ये ग्रह है, इसमें इस तरह एक छोटी मछली का चिन्ह जो है, बहुत सुंदर फिश का साइन नजर आ रहा है। क्या संकेत कर रहा है? आप अपने स्वयं के ज्ञान, अपने नॉलेज के बल पर, अपनी बुद्धि के बल पर अच्छी खासी प्रोग्रेस भविष्य में करने वाले हैं। निश्चिंत रहें, गुरु की कृपा आपके अंदर बहुत अच्छी है। गुरु मतलब बृहस्पति, गुरु मतलब सबसे बड़ा। आकाश जो तत्व होता है ना, आकाश सबसे बड़ा होता है, और हमारा बृहस्पति जो है उसी आकाश तत्व के मालिक है।
अब भाई सब कुछ ठीक ठाक है तो यार हाथ दिखाने की क्या ज़रूरत पड़ गई, कहाँ पे ज़रूरत पड़ गई? जब इतना धनवान है, पैसा आ रहा है, आगे भी बहुत सुंदर है, प्रोग्रेस भी हो रही है, व्यक्ति के पास जो है जब पैसा आता है तो 75% जो है उसकी समस्याएं हल हो जाती हैं, 25% वो समस्याएं खुद हल कर लेता है। धन ऐसी चीज है, अगर आपके जीवन में अच्छा खासा धन आ गया तो 75% आपकी समस्याएं हल हो गई। जब इतना कुछ हाथ में है तो दिखाने की जरूरत क्यों? व्यापार रेखा है, Dhan rekha है, एक ही तरह की ये है, बहुत सुंदर धन आ रहा है, प्रत्येक दिन धन आ रहा है, फिर जरूरत क्यों? देखिए यहाँ पे तकलीफ कौन दे रही है? केवल एक रेखा, ये आपको धन दे रही है, बहुत सुंदर धन दे रही। और इस धन को बीच में डाका किसने डाला? राहु रेखाओं ने। और ये Rahu rekha बहुत प्रबल स्थिति में आती है। जब भी राहु रेखाएं इस तरह की आती हो, कितना भी आप धनवान हो, अब अगर आपको एक दिन में एक लाख रुपए, एक करोड़ रुपए भी आ जाए तो भी आप कर्ज में डूबे रहेंगे। और यकीन मानिएगा, कर्ज में तो डूबे रहेंगे, पैसा एक भी नहीं बचेगा, चाहे कितनों ही आपके पास आ जाए, कितना भी पैसा आ जाए। इसका काम है पैसा देना, इसका काम पैसा देना, बहुत देना, इसका काम है बहुत पैसा देना, और इसका काम है पैसा लौटना, परेशानियां देना, आपको कंगाल करना। ये छोटी छोटी है, मगर इतनी बड़ी रेखा का पूरे प्रभाव को नष्ट कर लेती है। क्यों? मैंने पहले भी आपको बताया था किसी एक वीडियो में, आप मेरी वीडियोज को ध्यान से देखिएगा। ये हमारा राहु का क्षेत्र है और आप देखोगे राहु का जब क्षेत्र पे ये तो ठीक जा रही है, अपना काम कर रही है, मगर ये जो है लुटेरे बैठे हुए हैं। ये अद्भुत है, ये ज्योतिष की दुनिया में रहस्यमय ग्रह माना गया है। ज्योतिष में जो हमारे नवग्रह हैं उनमें राहु ये वाला और केतु ये वाला, इन ग्रहों को गिना तो जाता है लेकिन इनका कोई भौतिक अस्तित्व नहीं है। छाया ग्रह इनको कहा जाता है, माना जाता है, और ये आकाश में आपको कभी घूमते हुए नहीं दिखाई देंगे क्योंकि छाया है। जब हमारा सूर्य और हमारा ये चंद्रमा परिक्रमा के मूड में होते हैं, अपने अपने रास्ते पर भ्रमण करते हैं, तो उनका जो आपस में कटकटाव बिंदु होता है उसी से राहु और केतु का निर्माण होता है।
और राहु और केतु ही वर्तमान भौतिक दुनिया के सबसे बड़े प्लेनेट हैं। और अगर आप थोड़ा सा देखोगे, जानोगे, तो ये राहु ऐसा ग्रह है जो सारे कम्युनिकेशन का मालिक है, इलेक्ट्रॉनिक्स का मालिक है, संचार क्रांति का मालिक है। और राहु जो है कंप्यूटर टेक्नोलॉजी का भी मालिक है। और राहु अगर आपकी हथेली में अच्छा परिणाम दे रहा है, आपके जीवन में अच्छा परिणाम दे रहा है, तो ये बहुत सुखद और बहुत शानदार विदेश यात्राएं से भी संबंध रखता है, करवाता है। और बहुत सारी रहस्यमयी चीज़ों से, इंटेलिजेंस से, षड्यंत्र से, तंत्र से, मंत्र से ये राहु संबंध रखता है। राहु ऐसी चीज़ है। और अगर देखोगे राहु एक ऐसा ग्रह है जो आम तौर पर 90% मामलों में लोगों को परेशान ही करता है। 10% मामलों में ऐसा होगा जो लोगों को जो है फायदा देगा, लेकिन 90% मामलों में लोगों की नाक में दम कर लेता है। अगर हम ज्योतिष में राहु को समझे तो राहु एंटी कैटलिस्ट जिस ग्रह के साथ बैठता है उसके प्रभाव को नष्ट कर लेता है, कम कर देता है। अब देखो यहाँ पे ये चीज समझने है कैसे प्रभाव को नष्ट कर रहा है। इसका प्रभाव होता है धन देना, और इसके प्रभाव को बिल्कुल नष्ट कर रहा। धन तो आ रहा है मगर कर्जे की स्थिति में फंस रहे हैं, पैसा टिक नहीं रहा है। यही तो इसका रहस्य है, छोटी सी लाइन का यही इसका रहस्य है। और राहु जीवन में निगेटिव हो जाए, इस तरह से आपकी भाग्य की लकीर को ही काट ले, जो आपका नसीब है उसकी लकीर को ही काट ले, तो सबसे पहली मुश्किल हो ये होती है कि जीवन में कदम कदम पर मुश्किल आती है। पैसे रुपयों को लेके मुश्किल आती है, रोजगार को लेके मुश्किल आती है, आजीविका को लेके मुश्किल आती है। हर जगह व्यक्ति को उतार चढ़ाव झेलने पड़ते हैं। और राहु जो है, ये रेखा जो है ना हो और राहु यहाँ पे बहुत ज़्यादा खराब हो जाए, या ये रेखा है भी और राहु जो है बहुत ज़्यादा खराब हो जाता है, तो ये व्यक्ति को नशा करवाता है, व्यक्ति अल्कोहल लेता है, झूठ बोलता है, फास्ट फूड खाता है, तमाम ऐसी चीज़ें खाता है जो शरीर में जहर पैदा करे और शरीर को नुकसान पहुंचाए।
और राहु का प्रभाव जो है व्यक्तित्व पर भी होने लगता है। ये व्यक्ति की साख को भी गिराने का काम करता है। ये राहु बहुत ज़्यादा तेज है। और वर्तमान में देखें तो अच्छा भला प्रभाव ये राहु आपके ऊपर डाल रहा है। कर्जे की स्थिति भी आपके ऊपर ले रहा है और पैसे भी टिकने नहीं दे रहा है। शनि की जो भाग्य की लकीर के बहुत सुंदर योग है, उन योगों को कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा डाउन की स्थिति में ये गिरा रहा है। क्या करना है, उपाय दूंगा, लिख के दूंगा बहुत सरल ढंग से और विधिवत तरीके से दिए हुए टाइम तक आपने करना है। निश्चित ही जीवन काल में फायदा होगा। निश्चित ही जीवन काल में जो है बहुत सुंदर फायदा होने की जो है उम्मीद है। उम्मीद क्या, इसका प्रभाव ज़्यादा ज़्यादा ढाई साल से पाँच साल तक जो है ज़्यादा रहेगा। वैसे राहु का जो प्रभाव रहता है अट्ठारह साल तक जो है इसकी दशा और महादशा होती है, पर आपकी हथेली में इतना नहीं है, ये है ढाई से पाँच साल तक। मगर मैं कर्जा विमुक्त होने का और राहु को बहुत सुंदर उपाय दूंगा ठीक करने का, विधि के अनुसार करिएगा। तीन से छः महीने तक निश्चित तौर से करिएगा, निश्चित ही जीवन में कर्जे से मुक्ति होगी। धीरे धीरे आप उस रास्ते से हट जाएंगे और कर्जा विमुक्त होके फायदे की स्थिति में आ जाएंगे। और जब राहु खराब है, ऊपर से नजर दोष का भी कारण होता है, उसका भी मैं उपाय दूंगा। ऐसे में कोई भी काम व्यक्ति के बनते बनते रह जाते हैं या बन ही नहीं पाते हैं। घर के बाहर व्यक्ति जैसा भी रहा, घर के अंदर जब आता है तो उसके माइंड पे ज़्यादा प्रेशर पड़ता है, नेगेटिव ऊर्जा उसकी हावी हो जाती है। तो इसका भी मैं उपाय आपको दे दूंगा। अगर आपकी हम इस रेखा की बात करें तो आपको दूसरों का सहयोग बहुत अच्छा मिलेगा। एक उद्देश्य लेके आगे बढ़ेंगे और जब तक उस उद्देश्य, उस लक्ष्य की प्राप्ति नहीं करते हैं तब तक जो है विश्राम नहीं करेंगे और बहुत अच्छा सहयोग भी मिलेगा और जमीन जायदाद से भी धन की प्राप्ति जरूर होगी। अगर हम देखें आपका अंगूठा भी ठीक है, थोड़ा खर्चीला स्वभाव ज़्यादा बता रहा है, ये थोड़ा सा उस पर कंट्रोल रखना बहुत ज़रूरी है। अगर हम शुक्र की बात करते हैं तो शुक्र आपका बहुत सुंदर है, पुष्ट अवस्था में है, तेजस्वी होंगे, व्यक्तित्व भी आपका बहुत अच्छा रहेगा, भौतिक सुख सुविधाएं भी आपको बहुत सुंदर ये देगा, आपकी पर्सनालिटी को भी निखारेगा।
मगर अभी देखा जाए तो छोटी छोटी रेखाएं बहुत ज़्यादा हैं, तो वर्तमान में, वर्तमान समय में मानसिक परेशानी भी दे रहा है। बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा परिश्रम के बाद भी अभाव की स्थिति जो है ये बता रहा है। मगर आगे आने वाले दो ढाई सालों के बाद बहुत सुंदर समय जो है ये देगा, क्योंकि तब राहु का प्रभाव जो है, जो उपाय दूंगा उनको करने के बाद बहुत ज़्यादा जो है नब्बे से पचानबे परसेंट जो है आपके जीवन से इसके नेगेटिव प्रभाव निकल जाएंगे। अगर आपने दिए हुए समय तक, दिए हुए टाइम से और दिए हुए विधि के अनुसार उपाय कर लिए तो बाकी आपकी मर्जी है। अगर हम आपका जो है निम्न मंगल देखते हैं तो अच्छा खासा उठा हुआ है, एनर्जेटिक स्वभाव के होंगे, शारीरिक ऊर्जा बहुत सुंदर होगी, किसी भी कार्य को करने में स्फूर्ति बहुत अच्छा होगी, साहसी भी होंगे, पराक्रमी भी होंगे। थोड़ा सा जो है गुस्सैल स्वभाव रह जा रह सकता है, छोटी छोटी बातों पे गुस्सा आ सकता है, उसको कंट्रोल में रखना बहुत ज़रूरी है। अगर मैं कहूँ यहाँ पे अगर कट की स्थिति कहीं ना कहीं दिखाई दे रही है तो कोर्ट कचहरी के मामले से दूर रहें, कोर्ट कचहरी का मामला भविष्य में बन सकता है। अगर बन गया होगा तो अब नहीं बनेगा, अगर नहीं बना है तो बन सकता है। झगड़े से बहुत दूर रहें, कोई ऐसी चीज़ों से दूर रहें जिसमें जो है केस वगैरह या कोर्ट कचहरी का मामला बनता हो। अगर हम आपकी जीवन रेखा को देखते हैं तो बहुत सुंदर तरीके से आपकी जीवन रेखा है और पीछे जो है इस तरह से जा रही है। कहीं ना कहीं व्यक्ति को, चाहे विदेश हो, वैसे विदेश भ्रमण का भी योग आपका जीवन में बन रहा है। आप अपनी तरफ से नहीं तो बच्चों की तरफ से जरूर विदेश भ्रमण जो है कर सकते हैं। अगर हम आपकी माइंड रेखा देखें तो बहुत सुंदर लंबी है आपकी माइंड रेखा। जीवन काल के लिए बहुत सुंदर योजनाएं बना के चलते हैं। तीव्र मस्तिष्क के स्वामी है, बुद्धि बहुत अच्छा है, बुद्धि का बल बहुत सुंदर है। और अगर देखें एक रेखा यहाँ से भी निकल के जा रही है, ये व्यक्ति को जो है अगर आप देखा जाए तो कहीं ना कहीं जो है बयालीसवें से लेके और पैंतालीसवें वर्ष के बीच से ही बहुत अच्छा धन लाभ ये व्यक्ति को करवाती है और धन लाभ जरूर करवा रही होगी, मगर प्रभाव राहु का पड़ रहा है, वो धन टिकना मुश्किल हो जाता है। अगर हम बात करें आपकी तर्जनी की, अच्छी खासी है, धार्मिक भावनाएं बहुत सुंदर है।
अगर हम धन के ग्रह की बात करें, बृहस्पति की, बृहस्पति बहुत सुंदर अवस्था में है आपके। धन के मामले में ये बहुत अच्छा रखेगा, मान और प्रतिष्ठा बहुत सुंदर रहेगी। हाँ, आपसे जो व्यक्ति जुड़ेगा आप उनकी भी जो है उन्नति करने में सहायता प्रदान करेंगे। एक रेखा इस तरह से जारी है तो अध्यात्म की तरफ भी ज़्यादा रुझान आपका जैसे जैसे प्रौढ़ होंगे होती जाएगी। शनि की बात करें, शनि की उंगली बहुत अच्छी है, व्यक्ति बहुत अच्छी समझदारी रखता है, बुद्धिमत्ता से काम लेता है, विवेकी पूर्ण ढंग से काम लेता है, बहुत सुंदर है। और अगर हम शनि की बात करें, फैला हुआ अच्छा है, बहुत सुंदर है, Bhagya rekha भी यहाँ पे बहुत बढ़िया आ रही है। और एक चीज़ अगर यहाँ पे ये दिख नहीं रहे साहब, मछली का अगर चिन्ह बनता है तो व्यक्ति बहुत न्यायप्रिय होता है, दार्शनिक किस्म का होता है और कहीं ना कहीं जो है रहस्यमयी विद्याओं की ओर भी आकर्षित जो है ऐसा व्यक्ति होता है। छोटी छोटी कई रेखाएं हैं, थोड़ा सा चाहे आप बिजनेस कर रहे हैं चाहे नौकरी कर रहे हैं, हल्की अड़चन ये पैदा करता है। शनि के गुणों में वृद्धि करने के लिए थोड़ा सा उपाय दूंगा और जो भी आप काम करते हैं थोड़ा सा ज़्यादा मेहनत करने के बाद ही वो काम जो है सफल हो पाता है। औरों के मुकाबले ज़्यादा काम ऐसे व्यक्तियों को करना पड़ता है। हाँ, ऐसे व्यक्ति अपने काम के प्रति काफ़ी रिस्पॉन्सिबल होते हैं, काफ़ी जिम्मेदारी ऐसे व्यक्ति लेके रखते हैं। सूर्य की उंगली देखें, लंबवत खड़ी है, बहुत सुंदर है, हिम्मती स्वभाव बहुत सुंदर है, यश और नाम पाने की इच्छा सदैव मन में रहती है। अगर हम सूर्य की बात करें, सूर्य फैलाव की स्थिति से भी अच्छा है, पुष्टता की स्थिति से भी अच्छा है। काम धंधा कोई भी करेंगे उसका विस्तार अच्छा भला होगा, बहुत सुंदर होगा। अगर यहाँ पे देखते हैं, दिख नहीं रहा है वैसे, अगर मछली का चिन्ह बन रहा है तो बहुत सुंदर है, पर मेरे ख्याल से नहीं बन रहा है। फिर भी अगर दो रेखाएं सूर्य पर पथ पर होती हैं और राहु का प्रभाव जो है अपना अंतिम चरण से निकल करके बाहर चले जाता है तो व्यक्ति को पुत्रों की तरफ से भी बहुत सुंदर लाभ मिलता है, अच्छी खुशियां मिलती हैं और कहीं ना कहीं व्यापार की तरफ से भी बहुत अच्छा धन लाभ होता है। सूर्य आपका बहुत सुंदर है, बहुत अच्छा है। ज़्यादातर लोगों का मैंने देखा कि सूर्य जो है खराब स्थिति में होता है, मगर आपका सूर्य जो है अच्छी स्थिति में है। थोड़ा सा ये एक काम तो जरूर कर रहा है कि बहुविचार मन में ला रहा है। आप थोड़ा सा ज़्यादा सोचते हैं कि यार ये करूँ, ये करूँ, ये करूँ, ये करूँ, बहुत सारे करने की चीज़ें आप सोचते हैं।
अगर हम बात करें आपकी कनिष्ठिका उंगली की, मनी मैनेजमेंट में, कागजों के रख रखाव में, कम्युनिकेशन स्किल्स में बहुत सुंदर जो है ये उंगली आपको बता रही है। और ऐसे व्यक्तियों के अंडर में जो है कुछ लोग काम भी करते हैं। अगर हम आपके बुद्ध को देखें, बुद्ध बहुत सुंदर है, भौतिक सुख सुविधाएं ये बहुत अच्छा रखता है। व्यक्ति योजनाबद्ध तरीके से काम करने वाला होता है। व्यक्ति की पर्सनालिटी भी बहुत अच्छी होती है और इस तरह से ऊपर की ओर अगर रेखाएं जाती हैं तो कहीं ना कहीं व्यक्ति जिस भी हथेली में ऐसा होता है, बिजनेस माइंड उसका बहुत सुंदर होता है और तीव्र मस्तिष्क का स्वामी होता है। ये निश्चित गुण है आपके अंदर। थोड़ा ये रेखा आ रही है, इसको कुछ रेखाएं काट रही हैं, तो दाम्पत्य जीवन में थोड़ा केयर रखिएगा, चाहे अपने आप हो चाहे जीवन साथी के प्रति हो। थोड़ा अनबन या ऐसे कह सकते हैं कि थोड़ा एक दूसरे के स्वास्थ्य का थोड़ा सा ध्यान रखिएगा तो उससे अड़चन नहीं आएगी। अगर देखा जाए तो यहाँ पे एक रेखा ऊपर की ओर जा रही सूर्य की तरफ, मगर एक रेखा यहाँ से काट भी रही है। देखिएगा ये कहीं ना कहीं जो है विदेश से भी धन की प्राप्ति करवाती है, मगर रेखा को इस तरह काटती है। अगर आप खाते पीते होंगे, नशे की चीज़ें करते होंगे तो किसी के साथ बैठकर न करें, आघात हो सकता है, तो इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें, भारी नुकसान ये दे सकती है। अगर आप अकेले करना चाहें तो अकेले थोड़ी बहुत कर सकते हैं, पर अति न करें। दूसरी बात है, इस रेखा का प्रभाव जो है Rahu rekha के ख़त्म होने से बहुत सुंदर होगा और कहीं ना कहीं बहुत बड़े लाभ की ओर ये रेखा ली जाएगी। चंद्रमा की ओर चले तो चंद्रमा आपका बहुत सुंदर है, खूबसूरत है, आप भी बहुत सुंदर होंगे और खूबसूरत सोच के मालिक होंगे और मन आपका बहुत अच्छा रहता है, क्योंकि आपका चंद्रमा बहुत सुंदर है, बहुत गजब का है। अगर देखा जाए वर्तमान में तो पूरी हथेली में एक ही चीज़ उभर के आ रही है कि धन तो बहुत अच्छा रहेगा, आता होगा, आता रहेगा, आगे भी बहुत सुंदर आएगा, मगर राहु का तीव्र प्रभाव जो है आपके जीवन में पड़ रहा है, जिससे कर्जे की स्थिति भी है, धन हथेली में टिकता भी नहीं है। आगे की सोचें तो लोगों का सहयोग भी बहुत सुंदर मिलेगा, बहुत अच्छा मिलेगा। ढाई से पाँच साल के बीच राहु का प्रभाव जो है खत्म हो जाएगा। तकरीबन तकरीबन ढाई साल तक इसका प्रभाव थोड़ा बहुत रहेगा, उसके बाद प्रभाव खत्म हो जाएगा। उपाय जरूर करें तो उससे ज़्यादा जल्दी राहत आपको मिल जाएगी। और धन आपके भाग्य में बहुत अच्छा है, लग्जरियस लाइफ है। वर्तमान में थोड़ा संघर्ष की स्थिति, थोड़ा चिंता भी कर रहे हैं, सोच भी रहे हैं और थोड़ा उलझन की स्थिति भी बनी हुई है, मगर आगे बहुत सुंदर, बहुत अच्छा जो है रहने वाला है।
व्यापार आपका जो चलेगा, व्यापारी रेखा आपकी बहुत सुंदर है। जब ये बुध से पूरी युक्ति बना लेगी तो आप व्यापार में अचानक बहुत बड़ा धन लाभ की और ढाई साल के बाद बहुत बड़े धन लाभ की ओर इशारा कर रहा है। अभी चलने दीजिएगा, थोड़ा सा उपाय कर लीजिएगा, बहुत सुंदर जो है रहने वाला है। मैंने आपकी हथेली की पूरी जो है पूरी हथेली की विश्लेषण करके दे दिया है। इसके बाद भी कहीं कुछ रहता है मुझे व्हाट्सअप करिएगा, मैं आपको आपके क्वेश्चनों का आंसर ज़रूर दूंगा। और आप जो मैं विधि सहित उपाय दूंगा उनको उसी विधि के हिसाब से करिएगा, निश्चित ही जीवन काल में आपको फायदा होगा।
तो एक छोटा सा विश्लेषण था। अगर आपको भी अपनी हथेली का विश्लेषण करवाना है तो दिए गए नंबर पे आप फ़ोन कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं। हाँ, जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।